Hello students, कैसे हो आप लोग? देखिए अपी नया जो syllabus आया है, revised होके, pandemic के कारण, जो corona pandemic चल रहा है, उसके कारण जो नया syllabus, revised होके है, उसमें क्या-क्या changes है, क्या-क्या चीज़ आपको नहीं पढ़नी है, उसके बारे में हम लोग यहां पर बात कर रहे हैं, तो इस तरफ मैंने लिया है आपका, यह जो आपका दिख रहा है sector, पता नहीं, आपको दिख रहा है कि नि, यह sector जो है, जहापे आपको blink होता हूँ दिख रहा ह wraगा, यह sector हमारा नया वाला है, यह हमारा पुराना वाला है, ठीक है? त si होता है प्रहुता होता है आपको solid उन्हेसीं नहीं पड़ना है किप होता तो तैक शेयर कि याद करना होता था हेट्रोजीनियस है, होमोजीनियस मिक्चर है, कॉलाइडल सॉल्यूशन है, तो यह सब चीजे हम लोगो यहाँ पहले भी पढ़नी थी, अभी भी पढ़ना है, उसके बार बोलता है कि पार्टिकल नेचर एंड बेसिक यूनिट यह भी यहाँ पहले पढ़ना था हम लोगो, और इसमें भी सारी चीजे पढ़नी है, कुछ भी यहाँ पहटाया नहीं है, उसके बार है structure of atom, structure of atom के बारे में भी आपको सारी चीजे पढ़नी है, कौन कैसे-कैसे state change होता है, यह सब चीजे नहीं पढ़नी है, मार्क कर लिजिए NCRT में, कि यह चीजे आपको नहीं पढ़नी है, यह तो बायो का है, बायो का टीचर मैं हूँ नहीं, तो बायो का हम अभी छोड़ो देते हैं, आप यह बायो के टीचर से हमारा देख लिजेगा, कि बायो के टीचर आके समझाएंगे कि आपको क्या-का चीजे पढ़नी है, क्या-का चीजे नहीं पढ़नी है, next है unit 3, unit 3 में हम लोग यहां पर देखते हैं कि हमको पढ़ना है motion, पहले जो motion था उसमें हम लोग को पढ़ना था, distance, displacement, velocity, uniform motion, non-uniform motion, straight line में, acceleration पढ़ना था हम लोग को, यहां पर distance time graph पढ़ना था, uniform motion, सब कुछ पढ़ना था, यहां पर भी आपको as it is सब कुछ पढ़ना है, motion में कोई change नहीं है, clear है यह चीज, motion में कोई change नहीं है, ठीक है, सब कुछ यहां पर देख लिजए, सब कुछ A to Z आपको match करता हूँ रिखाई देगा, अगला है कि force and Newton law में देखते हैं क्या क्या चीज़े हैं, तो यहां पर अपन comparison कर लेते हैं, बुलता है कि force में हम लोगों पहले पढ़ना था, कि force, motion, Newton के नियम पढ़ने थे, action, reaction देखना था, inertia पढ़ना था, and mass पढ़ना था, momentum पढ़ना था, force of acceleration पढ़ना था, और conservation of momentum पढ़नी थी, यहां पर देखते हैं क्या क्या चीज़े हैं, सब खुछ agities है, physics में तो मुझे लगता है, नहीं change करेंगे, देखो, क्या होता है, तो यहां पर तो हमने देख लिया कि force and law of motion agities है, अगला है कि gravitation, gravitation में change हुआ है, अच्छा, gravitation में देखो क्या बोलता है, अब हमको पढ़ना है, gravitation, free fall, फिर forces पढ़ना है, आपको Newton का जो gravitation का नियम था यह पढ़ना है, यहां पर भी वही चीज़े पढ़नी थी, लेकिन flotation जो है न वो नहीं है, मतलब thrust and pressure यह नहीं है, archimedes नहीं है, buoyancy यह सब चीज़े नहीं पढ़नी है, पढ़िया हो गया है न, second part जो है वो थोड़ा सा boring भी होता था, और कहीं न कहीं सायद आपको समझने में दिक्कत होती थी, अब पता नहीं अभी तक आपने पढ़ा है कि नहीं पढ़ा होगा सायद अगर आप पढ़े होते तो आपको समझ में आता कि अच्छा बहुत मज़ा आ गया, यह चीज ही नहीं अब, अब देखो, उसके बाद है work energy and power, work energy and power additives है, सब कुछ वैसा ही दिख रहा है, कोई changes नह पढ़ना, पूरा का पूरा sound ही नहीं अब, बच गया आप, sound बड़ा chapter था, समझाना होता था, बहुत साज़ चीजे इसमें समझनी होती थी, वो चीज़ आपको नहीं पढ़ना है, तो अब आपका syllabus हो गया है छोटा, अब आप enjoy कर सकते हो, enjoy कर सकते हो मतलब पढ़ने में, अब आपका tension खतम हो गया कि इतना कैसे पढ़ेंगे, अभी अचानक classes start होगा, तो syllabus जल्दी जल्दी जाएगा, नहीं, ऐसा कुछ नहीं होगा, बिल्कुल आराम आराम से जाएगा, जितना समय आपका बरबाद हुआ है, online हलागी आप साइद कर रहे होंगे, लेकिन फिर भी है, तो काम की बात यह होगे कि sound तो गया, तो mark कर लिजे, NCRT में भी mark कर लिजे कि यह चीज हमको नहीं पढ़ना है, अगला क्या है बोलता है कि our environment यह चीज तो है, छोटा सा chapter है, पढ़ लिजेगा इस चीज को, और यहाँ पे physical resources, air था, soil था, water था, यह सब चीज है, सब कु चीज जैसा था, वैसे ही है, कोई change नहीं है इसमें, आगे बात करते हैं कि food, food देखते हैं कि नहीं है, food जो हटा दिया गया है, bio के teacher आपको बताएंगे, वो पढ़ाते हैं यह चीज, तो bio के teacher के लिए अच्छा हो गया कि food भी नहीं है, वो भी इसको इससे बचेंगे, आप कोई syllabus आपके पास है, अब नया वाला, रिवाईज वाला, उसको mark कीजिए, सही तरीके से समझिए और उसको पढ़ना स्टार्ट कीजिए, all the best.